गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं आपके लिए general knowledge के 10 मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस, जो कि आपके defence के एग्जाम के लिए खासकर बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस होंगे। तो दोस्तों ये वीडियो केवल defence के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। अगर आप army, air force, navy, RPF, CRPF, CISF या अदर defence एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए इस वीडियो में एक एक प्रश्न महत्वपूर्ण है और आपको ये वीडियो एंड तक जरूर देखना चाहिए। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, भारतीय सिनेमा के जनक थे। तो ऑप्शन हैं आपके, option A Devika Rani, option B Amitabh Bachchan, option C Lumiere brothers and option D होगा आपका दादा साहेब फाल्के। तो क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर है option D Dada Saheb Phalke. Question number two है हमारा आज का, भारत में डाक व्यवस्था शुरू करने वाला ब्रिटिश गवर्नर जनरल था। ऑप्शंस हैं आपके, option A Lord Mountbatten, option B Lord Cripps, option C Lord Dalhousie and option D होगा लॉर्ड कर्जन। तो क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर है option C Lord Dalhousie. Next question होगा हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, भारत के तीसरे राष्ट्रपति कौन थे जिनका अपने कार्यकाल में ही निधन हुआ था? तो भारत के तीसरे राष्ट्रपति थे जिनका कार्यकाल में ही निधन हो गया था, तो उनका नाम क्या था? ऑप्शन हैं आपके, option A doctor Zakir Hussain, option B Sanjeev Reddy, option C doctor B V Giri and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर होगा option A doctor Zakir Hussain. जी हाँ दोस्तों, डॉक्टर जाकिर हुसैन भारत के तीसरे राष्ट्रपति थे जिनका कार्यकाल के दौरान ही निधन हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, कौन सी नदी दक्षिण भारत की गंगा कहलाती है? कौन सी नदी दक्षिण भारत की गंगा कहलाती है? ऑप्शन हैं आपके, option A Krishna, option B Kaveri, option C Godavari and option D होगा आपका तुंगभद्र। तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर है option C Godavari. Question number five है, ग्लोब पर कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? ऑप्शन हैं आपके, ऑप्शन ए आठ राज्यों से, ऑप्शन बी चार राज्यों से, ऑप्शन सी छः राज्यों से एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर होगा ऑप्शन ई, ऑप्शन ए आठ राज्यों से।
तो दोस्तों, इस वीडियो की pdf फाइल को अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आप अभी तक आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, भारत के निम्न में से किस राज्य में पुरुषों की संख्या स्त्रियों से कम है? भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जिनमें पुरुषों की संख्या स्त्रियों से कम है? नेक्स्ट तो ऑप्शंस होंगे हमारे, option A Kerala, option B Maharashtra, option C Rajasthan and option D Bihar. तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर है ऑप्शन ए केरल। जी हाँ दोस्तों, केरल में पुरुषों की संख्या स्त्रियों की संख्या से कम है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, भारत में सबसे ऊंचा बांध भाखड़ा किस नदी पर बना है? ऑप्शन हैं आपके, ऑप्शन ए ब्यास नदी पे, ऑप्शन बी गोदावरी नदी पे, ऑप्शन सी झेलम नदी पे एंड ऑप्शन डी होगा आपका सतलुज पे। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर है ऑप्शन डी सतलज नदी पे। क्वेश्चन नंबर एट है हमारा आज का, भारत का कौन सा राज्य शक्कर का कटोरा कहा जाता है? भारत का कौन सा राज्य शक्कर का कटोरा कहलाता है? ऑप्शन हैं आपके, option A Kerala, option B Andhra Pradesh, option C Uttar Pradesh and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत में कितने राष्ट्रीय राजमार्ग हैं? भारत में कितने राष्ट्रीय राजमार्ग हैं? ऑप्शन हैं आपके, ऑप्शन ए दो सौ अट्ठाईस, ऑप्शन बी दो सौ पच्चीस, ऑप्शन सी एक सौ तेईस एंड ऑप्शन डी दो सौ पिचासी। क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर है ऑप्शन ए दो सौ अट्ठाईस। आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन रह गया दोस्तों। लास्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन, वह नदी घाटी जिसे भारत का रूर के नाम से पुकारा जाता है। ऑप्शन हैं आपके, option A Damodar, option B Godavari, option C Hooghly and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर टेन का सही आंसर है ऑप्शन ए दामोदर। तो ये थे हमारे आज के दस क्वेश्चन दोस्तों। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार।